किसान भाइयों नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे YouTube चैनल Smart Agriculture में। इस वीडियो में हम एक बार फिर से KDS 726 soyabean variety के बारे में बात करेंगे। किसान भाइयों, आप वीडियो में जो सोयाबीन के पौधे देख पा रहे हैं, ये KDS 726 variety के पौधे हैं। इन पौधों की बुआई 9 मार्च 2022 को की गई थी और अब यह पौधे 90 से पचानवे दिनों के आसपास के हो चुके हैं। तो इस वीडियो में हम आगे बात करेंगे कि 90 दिनों के बाद KDS 726 variety के पौधे किस प्रकार के हैं, इस वैरायटी के पौधे में कितनी फलियां लगती हैं और इस वैरायटी का कुल कितना उत्पादन निकलने का अनुमान है। तो किसान भाइयों, अगर आपको KDS 726 soyabean से संबंधित किसी भी प्रकार की जानकारी चाहिए तो आप इस वीडियो को बिना स्किप के अंत तक जरूर देखिए। और आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हो तो नीचे दिए गए लाल अक्षरों के सब्सक्राइब के बटन पर क्लिक कर दीजिए और उसके पास में जो घंटे का निशान आया है उसे भी ज़रूर दबा दीजिए ताकि हम जैसे नया वीडियो अपलोड करें उसका नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल जाए। किसान भाइयों, अब अगर इस वैरायटी के बारे में बात करें तो ये वैरायटी मुख्य रूप से महाराष्ट्र, तेलंगाना और कर्नाटक, आंध्र प्रदेश जैसे राज्यों के लिए विकसित की गई है। ये वैरायटी मध्य प्रदेश और राजस्थान के लिए अनुशंसित नहीं है क्योंकि इस वैरायटी को पकने में ज़्यादा समय लगता है, जबकि मध्य प्रदेश और राजस्थान में मौसम जल्दी चला जाता है, जिसकी वजह से अंत में पानी नहीं मिलने के कारण ये वैरायटी सूख सकती है। लेकिन फिर भी मध्यप्रदेश के कई किसान भाई इस वैरायटी की तरफ आकर्षित हो रहे हैं और इस साल मध्यप्रदेश में कई किसान भाई इस वैरायटी का ट्रायल करने वाले हैं। तो किसान भाइयों, हमारे गांव के एक किसान ने भी गर्मियों में KDS 726 soyabean का ट्रायल किया था, जिसके पौधे आप वीडियो में देख पा रहे हैं। अगर इस वैरायटी की उत्पादक क्षमता के बारे में बात करें तो किसान भाइयों, ये बहुत ही अच्छी वैरायटी है क्योंकि इस वैरायटी में काफ़ी अच्छी फलियाँ आई हैं और इस वैरायटी में एक फली में तीन दाने बनते हैं और फलियाँ रोहेदार होती है, जिसकी वजह से अगर देखें तो इस वैरायटी में कीटों का अटैक भी कम देखने को मिला है। और अगर जिस प्रकार से फलियां बनी हैं ठीक उसी प्रकार से इस वैरायटी में दाना भराव भी हो जाता है, तो इस वैरायटी का बहुत ही अच्छा उत्पादन निकला जा सकता है। लेकिन इस वैरायटी की मेन समस्या यह है कि इस वैरायटी के पौधे काफ़ी ज़्यादा बड़े होते हैं, इसलिए अगर आप जिस प्रकार से सोयाबीन की दूसरी वैरायटी जे एस बीस चौंतीस, जे एस पचानवे साठ के जैसे इस वैरायटी की भी बुआई कर दोगे तो उससे पौधे नीचे गिर जाएंगे। इसलिए अगर आप KDS 726 soyabean की खेती करने की सोच रहे हो तो आप लाइन से लाइन के बीच की दूरी चाहे 16 इंच रखो चाहे 18 इंच रखो, पर पौधे से पौधे के बीच की दूरी आप ज़्यादा रखना, क्योंकि अगर पौधे ज़्यादा पास-पास रहेंगे तो पौधे स्वाभाविक तौर पर नीचे गिर जाएंगे। इसके अलावा अगर पौधे की संरचना के बारे में बात करें तो पौधे काफ़ी अच्छे होते हैं। इस वैरायटी की रोग प्रतिरोधक क्षमता ज़्यादा है और इस वैरायटी में बुआई के 50 से 55 दिनों के बाद फूल आना स्टार्ट होते हैं और इस वैरायटी में बैंगनी रंग के फूल आते हैं। अब अगर अंत में बात करें कि ये वैरायटी क्या इतनी सक्सेसफुल हो पाएगी, तो किसान भाइयों मध्यप्रदेश के नीमच ज़िले में जो ये प्लाट लगाया गया था, इस प्लाट में अभी तो काफ़ी अच्छी फ्रूटिंग देखने को मिल रही है, लेकिन इस प्लाट में सोयाबीन के पौधे जहां पर ज़्यादा पास-पास थे वहां पर सोयाबीन पूरी तरह से ख़राब हो चुका है, वहां पर सोयाबीन के पौधे नीचे गिर चुके हैं। अगर बात करें मध्यप्रदेश में क्या सक्सेसफुल हो पाएगी, तो किसान भाइयों हमारे कृषि वैज्ञानिकों के अनुसार तो ये वैरायटी मध्यप्रदेश के लिए नहीं है, लेकिन फिर भी किसान भाई अगर इसकी खेती करना चाहते हैं तो आप ऐसी जगह पर खेती करें जहां पर अगर बरसात ना हो तो सिंचाई की पर्याप्त व्यवस्था हो सके, क्योंकि मध्यप्रदेश में इस वैरायटी को पकने में 110 से 120 दिनों के बीच का समय लगेगा। इसलिए मानसून जाने के बाद भी आप जहां पर सिंचाई कर सको वहां पर ही इस वैरायटी की खेती करें। तो किसान भाइयों यह थी KDS 726 variety की कुछ महत्वपूर्ण जानकारी। आपको वीडियो कैसा लगा, क्या आप इस साल KDS 726 variety की खेती करने वाले हो, कमेंट करके अवश्य बताना। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक शेयर और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में। जय जवान जय किसान।